वीडियो கुख को पता है अधिकतर हवाई जहाज सफेद क्या होते हैं। बदलों पर उचे उड़ान और एरोप्लेन में बैठने का रोमांस आपके मन में सुयद आते होंगे लेकिन क्या आपने कभी एरोप्लेन के रंग पर गौर किया है या फिर हवाई जहाज को सफेद रंग के अलावा किसी और रंग में इमेजन किया है नहीं तो देखते रहे इ प्लेन को ज्यादा समय दूप में रहना होता है और सूरज की किर्णे सीधे इस पर पड़ती है इन कारणों से इंफ्रारेड इरेज भी सामिल होती है जो बहुत ज्यादा गर्मी पैदा करती है ऐसे में सफेद रंग प्लेन को इस गर्मी से बचाता है क्यांकि सफेद रंग अच्छा रिफ्लेक्टर होता है जो सूरची केड़ों को 99% तक रिफ्लेक्ट कर देता है जिससे हवाई जाज गर्म होने से बच जाती है बाकी रंगों की तुलना में सफेद रंग की वीजिविलिटी जादा होती है जिसके करण सफेद रंग का हवाई जाज आस्मान में असानी से दिखाई देता है जिसमें एकसिडेंट से बचाव भी हो जाता है बहुत अछे से सफेद रंग में डेंट या क्रैफ असानी से दिख जाते हैं ऐसे में प्लेन की सुरक्षा जाच करने में सफेद रंग बहुत ज़्यादा मददगार होती है बाकी रंगों की तुल्ला में सफेद रंग का वजन कम होता है ऐसे में सफेद रंग का हवाई जहाज ही फाइदे का सौधा साबित हो सकता है हवाई जहाज को सफेद की वज़ाए दूसरे रंग में रंगवाने का खर्च भी बहुत जादा आता है जबकि सफेद रंग का खर्च काफी कम होता है हवाई जहाज पर कोई दूसरा रंग करवाने से समय भी बहुत ज़्यादा लग सकता है लागवक तीन से चार हफ़ते का समय इसे समय की वरबादी को भी सफेद रंग से अगर आप उसको फेंट करवाते हैं तो काफी समय बज जाता है सफेद रंग धूक में राते हुए भी लंबे समय तक एकसा बना रहता है जबकि दूसरे रंग धूक में जल्दी खराब होने लगते हैं ऐसे में सफेद रंग करवाने का फाइदा ही फाइदा है सफेद की वजाए दूसरे रंग करवाने पर हवाई जहाज का वजन बढ़ जाता है जिसके कारण इंदन की खपत भी बढ़ जाती है जबकि सफेद रंग करने से प्लेन की वजन पर जादा असर नहीं पड़ता है जिसे इंदन की खपत भी कम होती है और कम्पनी का खर्चा भी बढ़ने से बढ़ जाता है मैं उमीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज लाइक सेर और सब्सक्राइब किजिए और कमेंट में बताईए कि क्या आप इसके बारे में पहले जानते थे हवाई जाज के रंग के बारे में कि ये सफेद क्यूं होता है आप लोग ने मुझे इतना समय दिया बहुत बहुत धन्यवाद